सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से Nursing Education के नाम से इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस लेटेस्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टाफ नर्स की जो वैकेंसी के बारे में। ये जो वैकेंसी है वो परमानेंट भर्ती होने वाली है, परमानेंट वैकेंसी होने वाली है। ये इस वैकेंसी की खास बात है, इसीलिए इस वीडियो को हम बना रहे हैं। और इस वैकेंसी में ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो सारी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहें। और साथ ही साथ चैनल पर यदि आप नए हैं, फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी मैं फ़िलहाल ऑफिशियल साइट पे हूँ जो कि I I S E R Bhopal, जो कि Indian Institute of Science Education and Research Bhopal, यहाँ के द्वारा जो वैकेंसी निकाली गई है उसकी हम डिटेल से बात करेंगे। किस तरीके से आपको ऑफिशियली जो एडवर्टीजमेंट है वो डाउनलोड करना है, कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पर आपको ऑफिशियल साइट पे आ जाना है, इसका लिंक है वो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको टैब दिख रहा है स्टाफ नर्स वैकेंसी का, स्टाफ वैकेंसी का, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट जो इंटरफेस है वो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें जो है नीचे दे रखा है जो कि इसमें अप्लाई नाउ है, इस पर आप जैसे ऑफलाइन ऑनलाइन अप्लाई पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने नेक्स्ट जो इंटरफेस है वो इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो इसमें वेरियस पोस्ट, अलग-अलग पोस्टें दे रखी है, बट स्टाफ नर्स की बात करें तो ट्वेल्थ नंबर पे जो पोस्ट दे रखी है जिसमें सैलरी है आपको चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार बयालीस हज़ार चार सौ रुपये यहाँ पर मिलने वाली है। और इसकी जो लास्ट डेट है वो नौ ग्यारह दो हज़ार बीस और अप्लाई के लिए यहाँ पर इसको क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अप्लाई आप कर सकेंगे। ठीक है, अभी मैं फ़िलहाल पीछे बैक आया हूँ और यहाँ पर जो है एडवर्टीज़मेंट आपका सामने ऑप्शन आ रहा है, इस, इस एडवर्टीज़मेंट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप एडवर्टीज़मेंट पे क्लिक करते हैं तो जो हमारा नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो रहा है। तो गाइज फाइनली जो है अपना नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, तो अब इसका जो नोटिफिकेशन है वो एक दस दो हज़ार बीस को जारी हुआ है। तो यहाँ पर जो है अलग-अलग पोस्टें दे रखी है, बट अपन बात करेंगे स्टाफ नर्स वैकेंसी के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर ग्यारह नंबर पे पोस्ट दे रखी है स्टाफ नर्स की, जिसमें सेवन्थ ले जो है पे के अकॉर्डिंग आपका सैलरी मिलेगा। टोटल यहाँ पर पोस्ट है वो कम है बट परमानेंट वैकेंसी, इसीलिए आपको यहाँ पर मेरा पर्पज़ था कि आप तक शेयर की जाए ताकि कोई ना कोई एक कैंडिडेट का तो यहाँ पर बेनिफिट बेनिफिट वो मिल सके। तो यहाँ पर अनरिजर्व की है, मीन्स यदि आप एसटी से है, एससी से है, ओबीसी से है, जनरल से है, किसी भी कैटेगरी है तो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है और अपनी काबिलियत के काबिलियत के अनुसार वो अपना एग्ज़ाम लेके सिलेक्शन कर सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। टोटल एक पोस्ट है बट परमानेंट है, अच्छी सैलरी है, इसीलिए आप तक शेयर करना मुझे अच्छा लगा तो यहाँ पर आप तक शेयर की है, ठीक है। तो अब इसके बारे में एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो थोड़ा इसमें हाई लेवल का दे रखा है, उसके बारे में डिटेल बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो है अपनी इसमें यहाँ ये दे रखा है ग्यारह नंबर पे, ठीक है, जो कि नेम है वो स्टाफ नर्स की पोस्ट है और सैलरी हमने बता दिया चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये आपको मिलने वाला है। और अनरिजर्व की एक पोस्ट है और यहाँ पर जो है thirty five year last candidate apply कर सकते हैं। तो मैंने बताया कि इसमें जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो थोड़ा इसमें जो हाई लेवल का दे रखा है, इसमें मास्टर डिग्री यदि आपके पास एमएससी है और वो भी 50 परसेंट मार्क के साथ पासिंग आप हो तो यहाँ पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी नर्सिंग काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन हो यहाँ पर चलेगा। तो यहाँ पर ये चीज़ आपने देख ली। डिजायरेबल में यदि आपके पास वर्किंग नॉलेज है in operation of few medical equipment, x-ray machine, ECG, sonography, ETC, तो यहाँ पर ये डिजायरेबल है। बट मेनली जो है वो मास्टर इन डिग्री मीन्स यहाँ पर एमएससी नर्सिंग आपको यहाँ पर मांगा गया है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर जो है वैकेंसी अच्छी है, एक पोस्ट है बट यहाँ पर जो है परमानेंट पोस्ट है। तो यहाँ पर आप यदि इच्छुक कैंडिडेट है तो अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई के लिए वो लास्ट डेट मैंने वीडियो में आपको बता दी, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। इस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक से सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you friends.